जय हिंद एस्पिरेंट, मेरा नाम है अमित कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारे amitopedia UPSC यूट्यूब चैनल पर syllabus of UPSC civil service exam. और ये फुल डिटेल्ड syllabus है। ये जो क्लास है बेसिकली टारगेटेड है उन सभी बच्चों के लिए जो cse का प्रिपरेशन कर रहे हो। तो फिलहाल आप सबों का ये जो syllabus है यही चल रहा है। तो अगर आप upsc का syllabus डिटेल्ड में बिना जाने आप प्रिपरेशन करना आपका बेमानी है। तो बेहतर है कि आप सबसे पहले syllabus को एकदम अच्छे तरीके से, क्रिस्टल क्लियर तरीके से, नीट एंड क्लीन तरीके से समझ लो, उसके बाद फिर अपने प्रिपरेशन पर, अ, आगे बढ़ो। तो ये एक Strategy का सीरीज है, डे बाय डे एक एक करके मैं Strategy लाते रहूँगा। एक एक चीज़ का Strategy आपको यहाँ पर मिलने वाला है, इसलिए धैर्य रखिएगा, पेशेंस रखिएगा और इस Strategy को क्लियर तरीके से समझते हुए चलिएगा, है ना। चलिए एक मिनट का टाइम दे दीजिए। हाँ, देखते हैं और चीज़ों को समझते हैं, समझिएगा। तो क्या है भाई बंधु, आज आज है UPSC सिविल सर्विस Exam का फुल डिटेल्ड syllabus। क्या है? फुल डिटेल्ड syllabus है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं इसको जरा सा, एक minute. UPSC civil service Exam 2023, इस एग्जाम में बेसिकली है क्या? इस एग्जाम में तीन स्टेजेस हैं। एक prelims, prelims जो होगा उसमें बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप आपसे सवाल पूछे जाएँगे, और अगर आपका ये prelims क्लियर होगा तभी आप Mains के लिए फॉर्म भर पाओगे और Mains में बैठ पाओगे। तो prelims में आपका जीएस का पेपर है और सीसेट का पेपर है, ये दो पेपर है। उसके बाद Mains का जब बात करेंगे तो नौ थ्योरी पेपर है, टोटल नाइन है, जिसमें जीएस पेपर वन से लेकर फोर तक आ जाएगा, ये हो गया चार आपका, प्लस आपका दो हो जाता लैंग्वेज पेपर, छः हो गया, एक हो जाएगा ए से सात हो गया, और दो हो गया ऑप्शनल, नौ हो गया। तो कुल मिला के नौ पेपर होंगे, सारे के सारे डिस्क्रिप्टिव, अ, फॉर्म में रहेंगे। और उसके बाद लास्टली है आपका पर्सनालिटी टेस्ट, जिसे इंटरव्यू भी बोलते हैं।
तो ये सारे कुछ यहाँ पर क्लासेस का स्ट्रक्चर है, ठीक है। चलिए अब इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा डिटेल में समझो। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसका, पीटी का, ठीक है। पीटी में आपका दो चीजें, जीएस और सीसेट। अगर हम जीएस का बात करें तो वो क्या है, बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप सवाल है, है ना, ऑब्जेक्टिव टाइप। मेंस ये सब तो हम लोग देख लेंगे, दोबारा से लगता है वो आ गया स्लाइड। हाँ देखो, prelims का अगर बात किया जाए तो एक आंकड़ा ओवरऑल आंकड़ा बताता है कि 10 लाख कैंडिडेट हर साल फॉर्म भरते हैं, जिनमें से इस 10 लाख कैंडिडेट में में आपको फाइट नहीं करना, क्योंकि सीट जो है आपको चिंतित नहीं होना 10 लाख देख करके, सीट जो है 700, 800, 600, 1000 यही लमसम आना है। लेकिन आपको 10,000 देख करके घबराना नहीं है। इसमें से महज 20 से 30,000 स्टूडेंट जो होंगे वो बेसिकली होंगे जो एक्चुअल आपको कंप्लीट कर रहे हैं, बाकी को आपको सोचना भी नहीं है, क्योंकि कई सारे तो बस शौक में फॉर्म भर देते हैं। एक आंकड़ा बताता कि 10 लाख में से 6 लाख के करीब ही बच्चे एग्जाम सेंटर पे पहुंचते हैं, और उस 6 लाख में से 4 लाख ही ऐसे होते हैं जो पीटी में दोनों पेपर यानी पेपर 1 और पेपर 2 दोनों देते हैं। नहीं तो ज़्यादातर क्या होता है ना कि पेपर 1 देने के बाद गायब हो जाते हैं, पेपर 2 में अटेंड भी नहीं करते हैं। इसलिए आपको घबराना नहीं है इन चीज़ों को देख करके, ठीक है। चलो अब है सवाल कि prelims का पेपर किस तरीके का रहता है। अनिकेत जय हिंद बाबू। देखो पेपर का पैटर्न कैसा रहेगा, तो जीएस पेपर 1 जो है अपना, जीएस पेपर 1, ठीक है, इसमें टोटल 100 सवाल आपको मिलेंगे। हर एक सवाल रहेगा 2 नंबर का, कुल मिला के हुआ 200 नंबर का आपका पेपर होगा। और सीसेट में टोटल आपके 80 सवाल होंगे, ये भी कुल मिला के 200 नंबर का होता है, ठीक है। अब आप बात समझो, आपका सीसेट में अगर स्कोर रहा, कितना स्कोर मिनिमम आपको चाहिए 33% यानी 66 नंबर। आप ऑन एंड एवरेज 70 मान के चलो, अगर आप 70 अचीव करोगे सीसेट में तभी आपका जीएस पेपर 1 जो है चेक होगा, और जीएस पेपर 1 चेक होगा तो इसी के स्कोर के आधार पर कट ऑफ लिस्ट तैयार होगा और आपको अलाउ या डिसअलाउ किया जाएगा मेंस भरने के लिए। तो आपको टारगेट रखना है कि सीसेट में एटलीस्ट 70 नंबर आप अचीव कर लो और मेंस में आप 130 के करीब अगर अचीव कर लेते हो तो आप सेफ जोन में, तब फिर आप जाकर के मेंस का पेपर फॉर्म भर पाओगे और मेंस का पेपर दे पाओगे। आस्था जय हिंद, सागर जय हिंद।
हाँ अभी जस्ट लाइव हुआ अनिकेत, ठीक है। तो यहाँ पर आप बात को समझें कि आपको अगर इस एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो एक चीज तो भाई क्लियर है। क्लियर क्या है कि आपको सबसे पहले एक चीज ध्यान दो, जो अपना पीटी है, पीटी कितने भाग में बटा, दो भाग में, जीएस और सीसेट। जीएस का पेपर जो है वो तभी चेक होगा जब आप सीसेट में एटलीस्ट 33% लेके आओ। यानी यहां पर आपको टारगेट करना है कि 200 में 70 नंबर आपको अचीव कर ही लेना है। जस्ट ए मिनट, आपको यहां पर टारगेट करना है कि 200 में 70 नंबर अचीव कर ही लेना है, तब जाके आपका ये पेपर चेक होगा। इस पेपर में आपको टारगेट करना 130 के अप्रोक्स अगर 200 में लेते आओ तो आप सेफ जोन में हो और आपको अलाउ हो जाएगा फॉर्म भरने का, कौन सा डिटेल्ड एनालिसिस फॉर्म। डेफ भरोगे तभी आप मेंस का पेपर दे पाओगे। तो पीटी का काम बस इतना तक ही है, एलिमिनेट करता है बस, उसके आगे कोई काम नहीं। स्कोरिंग में, फाइनल स्कोर में उसका कोई रोल नहीं है, ये बस एलिमिनेशन में ऐसा काम है, ठीक है। अब, अब यहाँ पर समझो कि ना, जो यहाँ पर दो पेपर मैंने बात किया, जीएस का पेपर है और सीसेट का। जीएस में क्या है, जीएस के पेपर में 100 सवाल, दो दो नंबर के, टोटल 200 नंबर के सवाल, जिसमें आपको करंट अफेयर मिलेगा नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का। पिछले 2 साल का पढ़ लो तो सेफ जोन में रहोगे, ठीक है। एटलीस्ट कोशिश करना है आपको कि लास्ट 2 ईयर तो आपको पता होना चाहिए। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आगे समझिए, जय हिंद भाई। दूसरा, आपको हिस्ट्री जानना है, लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान दो, क्या लिखा हुआ, history of India and Indian national movement, यानी कि आपको वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं पढ़ना है, आपको स्टेट हिस्ट्री नहीं पढ़ना, आपको सिर्फ इंडियन हिस्ट्री पढ़ा होना चाहिए, इंडियन नेशनल मूवमेंट पता होना चाहिए। इंडियन नेशनल मूवमेंट अलग से लिखने का मतलब है कि इंडियन नेशनल मूवमेंट पर अधिक ध्यान देना होगा, है ना। सिंपल इंडियन हिस्ट्री भी लिखा जा सकता था ना, लेकिन इंडियन नेशनल मूवमेंट अलग से लिखा गया क्योंकि इस पे आपको एक्स्ट्रा ध्यान देना, अलग से ध्यान देना है, इसलिए। फिर इंडिया एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी, इसमें physical, social, economic geography of India और वर्ल्ड, यानी वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी दोनों देखना आपको। और ज्योग्राफी में आपको फिजिकल ज्योग्राफी यानी यूनिवर्स वाला, Indian geography, world geography, social और इकोनॉमिक ज्योग्राफी। इकोनॉमिक ज्योग्राफी मतलब किस देश में किस चीज का प्रोडक्शन है, कहां पर कौन सा इंडस्ट्री है, इस पे भी ध्यान देना है। सोशल ज्योग्राफी मतलब कहां पर कौन से ट्राइब्स रहते हैं, ट्राइबल्स के बारे में भी आपको जानना है। देखो एक एक वर्ड को हम लोग तोड़ेंगे, ठीक है।
अब है यहाँ पर आगे जाकर के इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, वो वर्ड को पकड़ो, पॉलिटी भी है और गवर्नेंस भी है, तो आपको दोनों बुक उठाना होगा, दोनों एम लक्ष्मीकांत का बुक आता है, पॉलिटी का भी गवर्नेंस का भी, दोनों उठाना होगा। आपको कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना है, पॉलिटिकल सिस्टम अपना, Panchayati Raj, public policy, rights issue, ये सारी चीजें। इकोनॉमी में क्या, सोशल डेवलपमेंट क्या हो रहा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या हो रहा है, property, inclusion, demography, social sector initiative, ये सारी चीजें। और general issue of environment, ecology, biodiversity. यानी कि यहाँ पर आप देखो एक चीज अगर ध्यान दो तो इकोलॉजी का, बायोडाइवर्सिटी का, इन्वायरमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको स्पेशल लिख दिया गया है। साइंस तो अलग लिखा गया है, लेकिन इसको स्पेशल लिखा गया है क्योंकि इनका बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। चलिए, ये तो हो गया जीएस पेपर का, पीटी का। अब सी सेट देखो, सी सेट जो ढाई से साढ़े चार के बीच दो घंटे का ये पेपर होगा, वो बेसिकली अस्सी सवाल होंगे दो सौ नंबर के टोटल, है ना। टोटल मैक्सिमम मार्क्स दो सौ नंबर, जिसमें आपसे कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाएगा, interpersonal skill including communication skill, ठीक है, logical reasoning, analytics, decision making, problem solving, general mental ability, कुछ मैथमेटिक्स के सवाल होंगे क्लास टेन लेवल के, डी आई वाई से सवाल रहेंगे, ठीक है, जिसमें आपको मिनिमम तैंतीस परसेंट तो ले ही के आना है, उसका कोई विकल्प नहीं है, उससे कम लाओगे कोई काम नहीं आएगा, ठीक है। चलो अब आगे समझिएगा, यहाँ पर जो डिसीजन मेकिंग का सवाल होगा उसका कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगा, बता दे रहा हूँ। बाकी सबों के निगेटिव मार्किंग है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। बाकी सबों के निगेटिव मार्किंग है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया वन बाई थ्री आपका निगेटिव मार्क्स रहेगा, ठीक है। चलिए अब सी सेट के बाद बारी आता है किसका, पॉइंट टू बी नोटेड कि ये जो स्टेज है सिर्फ और सिर्फ एलिमिनेशन के लिए, इसका फाइनल मार्किंग में कोई रोल नहीं है, रैंकिंग में आपका कोई रोल नहीं है, आपको बस छटैया है, ये छटनी है बस, उसके बाद आप मेंस में बैठने का आपको टिकट मिलता है, बस यही है। इसके बाद अब आते हैं एक्चुअल चीज मेंस, क्योंकि ये फाइनल स्कोर में जाएगा, मेरिट लिस्ट में जाएगा, रैंकिंग इसी से तय होगा। तो ये भी दो कैटेगरी में बटेगा, एक वैसा पेपर जो क्वालिफाइंग नेचर का है, सिर्फ बस क्वालिफाई करना आपको, बस वो है ये दोनों, और वो पेपर जिसमें आपको मेरिट लाना है, जिसका स्कोर जुड़ेगा। क्वालिफाइंग पेपर जो है वो उसमें क्या है, तीन सौ नंबर का हिंदी या कोई भी एट शेड्यूल में जो लैंग्वेज है उनमें से कोई भी एक, और तीन सौ नंबर का इंग्लिश, बस।
इसको पहले समझो आप, उसके बाद बाकी चीजों को समझना। यहाँ पर और क्या क्या ये भी जान लो। मेरिट लिस्ट में आपका मेंस पेपर वन ऐसे, फिर जीएस पेपर वन, टू, थ्री, फोर, ऑप्शनल का दो पेपर, बस उसके बाद तो इंटरव्यू का खेल है। चलो समझते हैं जरा। तो यहाँ पर आपको कितना लाना, आप यहाँ पर मात्र आपको पच्चीस परसेंट लाना है। तीन सौ का महज पच्चीस परसेंट कितना कम है, बस पच्चीस परसेंट लेते आए आपका काम बन गया। उससे ज्यादा भी लेते आओगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो पेपर है ये तीन सौ तीन प्लस तीन सौ वाला, इसका नंबर इस लिस्ट में नहीं जुड़ेगा, ठीक है, इसका नंबर इसमें नहीं जुड़ता। ये बस इसमें आप क्वालिफाई हो गए इन दोनों में, तभी आपका ये सारे पेपर चेकआउट होंगे, अन्यथा नहीं होंगे। तो यहाँ पर आपको पच्चीस परसेंट ला करके बस पास होना है, उससे ज्यादा और कुछ भी नहीं करना है बस। तो याद रखिएगा ये चीज कितना, पच्चीस परसेंट मात्र, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं, ठीक है। तो तीन सौ का पच्चीस परसेंट कितना हो गया, तो पचहत्तर नंबर मात्र आपको पचहत्तर नंबर लाना है तीन सौ में, तो कितना कम है, आप आसानी से ला सकते हो। तो क्लास टेन लेवल का तो सवाल रहेगा, क्या रहेगा तो समझो। जैसे इंग्लिश का बात करें तो इंग्लिश में आपका रहेगा सौ नंबर का ऐसे, साठ नंबर का कॉम्प्रिहेंशन, प्रेसी राइटिंग साठ नंबर का, ट्रांसलेशन आपको मिलेगा बीस नंबर का, बीस नंबर का कंपलसरी लैंग्वेज टू इंग्लिश, मतलब जो भी आप लैंग्वेज चुने हो भारतीय भाषा, उसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन रहेगा, ठीक है। बेसिक ग्रामर रहेगा चालीस नंबर का। तो इस तरीके से आपका ये तीन सौ नंबर का पेपर है, जिसमें आपको लाना है मिनिमम पचहत्तर, ठीक है। अब सौ मान के चलो ना सीधा, अब सेफ जोन के लिए सौ मान के चलो कि सौ नंबर आप लेते आओ, बढ़िया रहेगा, ठीक है। उस तरीके से यहां पर देखो, ये तो इंग्लिश का पैटर्न हम लोग देख लिए। अब बात होता है इंडियन लैंग्वेज, इसमें भी सेम रहेगा, कॉम्प्रिहेंशन रहेगा, प्रेसी राइटिंग, वोकेबुलरी, शॉर्ट ऐसे और ट्रांसलेशन। जो भी आप लैंग्वेज है आपका उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होगा और इंग्लिश को उस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना होगा। तो यहाँ पर क्वालिफाई कर गए, काम खत्म हो गया, आप दिमाग नहीं लगाना। अब आपको आना है एक्चुअल बैटल फील्ड में, और एक्चुअल बैटल फील्ड यानी स्कोरिंग पेपर, मेरिट लिस्ट वाला पेपर, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आएगा क्या, पेपर वन, मेंस का पेपर वन, और वो है क्या, एसे। एसे जो रहेगा वो बेसिकली मल्टीपल, देखो एसे पे भी मैं एक Strategy वीडियो लाऊंगा जिसमें डिटेल्ड में एसे में बात होगा। अभी बस जान लो एसे में क्या है। तो एसे बेसिकली एक मिला जुला चीज रहेगा, सारे सब्जेक्ट का मिला करके उस पर एसे आपको लिखना होता है, ठीक है। बहुत ईजी है, कोई बहुत बड़ा सुरमा नहीं है, काफ़ी ईजी कर दिया गया है पैटर्न फोर्टीन से इस मैटर में देखा जाए तो। अब आते हैं पेपर मेंस का पेपर टू यानी जीएस पेपर वन, जहां पर आपसे पूछा जा रहा है Indian heritage and culture, history, geography of world and society.
लेकिन ये बोलने के लिए छोटा है, इसमें बहुत कुछ है। इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर, सारा का सारा आर्ट फॉर्म, लिटरेचर, आर्किटेक्चर इसमें आएंगे मॉडर्न टाइम्स के, एंशिएंट से लेके मॉडर्न तक के, ठीक है। फिर जो भी मूवमेंट हुआ इंडियन नेशनल मूवमेंट, उससे रिलेटेड सारे मसले आएंगे यहाँ पर। फ्रीडम स्ट्रगल, आज़ादी के बाद भारत का स्थिति क्या रहा, वर्ल्ड हिस्ट्री में कॉलोनाइजेशन, डीकोलोनाइजेशन, वर्ल्ड वॉर, इसके बारे में। फिर सोसाइटी के बारे में आपको जानना है, महिलाओं का क्या रोल है सोसाइटी में, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। कम्युनलिज्म, सेक्युलरिज्म, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपके पता, आपको पता होना चाहिए। वहीं पेपर टू का बात करें, इसमें गवर्नेंस है, कॉन्स्टिट्यूशन है, polity, social justice, international relationship, जिसमें आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, उसका फंक्शन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सारा चीज पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए मैकेनाइजेशन किस तरीके से गवर्नमेंट का सिस्टम वर्क करता है। आपको पता होना चाहिए अदर कंट्रीज से अपना रिलेशन क्या है उसके बारे में। आपको बाकी जो ग्रुप्स है, प्रेशर ग्रुप है, जुडिशरी सिस्टम है, उसके बारे में पता होना चाहिए। लॉ के बारे में पता होना चाहिए थोड़ा बहुत, है ना, क्वासी जुडिशल बॉडी इनके बारे में। तो ये सारी चीज़ों पर हम लोग एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि हर एक जीएस के हर एक पेपर का, मेंस के हर एक पेपर का एक एक सेपरेट वीडियो आने वाला है अभी, ठीक है। ये बस ओवरऑल मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ कि क्या क्या है। फिर technology, economic development, biodiversity, environment, security, disaster management, ये सारी चीज़ें, ठीक है। उसके बाद फिर इसी में आगे जा करके आपका आ जाएगा पेपर फोर, जहाँ पर है एथिक्स, इंटीग्रिटी, एप्टीट्यूड। बड़ा खतरनाक पेपर है ये पेपर फोर जो है। और लास्टली ऑप्शनल, जिसमें पेपर वन, पेपर टू आपको एक ही सब्जेक्ट लेना होगा, एक सब्जेक्ट का दो एग्जाम होगा और वो सब्जेक्ट का लेवल पीजी लेवल का रहेगा। तो इनमें से कोई भी आप चूज कर सकते हो जो आपके सामने अभी ऑप्शन दिख रहे हैं। लेकिन कैसे चूज करें सबसे बड़ा सवाल होता है। आप इनमें से एलिमिनेट करो कौन सा सब्जेक्ट आपको लग रहा है कि आपको पढ़ना चाहिए। आप मान लो कि ना कोई चार सब्जेक्ट में फंस गया, आप फंस गए कि एग्रीकल्चर ले लें या एंथ्रोपोलॉजी ले लें या हिस्ट्री ले लें या तो फिर फिलोसफी ले लें। आप क्या करो, जिस चार सब्जेक्ट में आपको डाउट लगा उन चारों सब्जेक्ट का लास्ट फाइव ईयर का मेंस का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लो और एक ही करके पढ़ो। पढ़ने के बाद आपको खुद आइडिया लग जाएगा ना किसमें अधिक आपको रुचि आ रहा है। जिसमें अधिक रुचि आएगा उसी को चूज करना, और जिसे एक बार चूज कर लिए फिर छोड़ना मत उसको, अंत तक उसके साथ रहना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि ना छोड़ देते हैं, सब्जेक्ट स्विच कर लेते हैं मेंस का। नतीजा क्या होता है उसका कि पहले तो उस सब्जेक्ट पर अच्छा खासा मेहनत किए थे, वो मेहनत बेकार, और नए सब्जेक्ट पर फिर शुरू से मेहनत करना पड़ जाता है। इसलिए वो गलती मत करना आप कभी गलती से भी।
और लास्टली होगा इंटरव्यू, जिसे पर्सनालिटी टेस्ट बोलते हैं, जो कि 275 नंबर का होता है, ठीक है। तो 1750 नंबर Mains का, 275 नंबर इंटरव्यू का, कुल मिला के 2025 नंबर का फाइनल एग्जाम होगा, ठीक है। क्लियर है सबों का? देखो बाबू, ये ओवरऑल syllabus था। अब जो नेक्स्ट video इस टॉपिक पे मैं लाऊँगा उसमें मैं बताऊँगा आपको कि क्या कॉमन है पीटी और Mains के बीच में, और किस तरह से पीटी कम Mains या Mains कम पीटी प्रिपरेशन आपको स्टार्ट करना चाहिए। तो अगला जो video आएगा उसमें कॉमन चीजों पर बात करेंगे जो इन दोनों में कॉमन है। इसके अलावा हमारे टोटल 3 यूट्यूब चैनल हो चुके हैं अब। पहला amitopedia, जो कि पॉलिटिकल किस्से कहानियों के लिए है बेसिकली, जिसमें 2 सीरीज बेसिकली अभी चल रहा है। एक तो चल रहा है नेतागिरी, 3 सीरीज चल रहा है, एक नेतागिरी, दूसरा है दास्तान और तीसरा है इवोल्यूशन। नेतागिरी में बेसिकली किसी भी आ, हम लोग बड़े पर्सनालिटी जो इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस के आज़ादी के बाद भारत के बड़े पर्सनालिटी हैं उन पर जिक्र करते हैं। दास्तान में उन किस्से कहानियों पर जिक्र होता है जो आज़ादी के पहले वाले भारत के रहे, जैसे जहांगीर हो गए, अकबर हो गए, अशोक आएँगे, इन सबों पर बात होगा। तो दास्तान बेसिकली हिस्ट्री के पर्सनालिटी के लिए और नेतागिरी बेसिकली इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस के पर्सनालिटी के लिए है। और इवोल्यूशन में बेसिकली हम लोग कुछ रोचक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताते हैं कि किस चीज का इवोल्यूशन कैसे हुआ, चांदी कहाँ से आया, सोना कहाँ से आया, मोती कहाँ से आया, रेशम कहाँ से आया, ये सारी बातें, ठीक है। वही बात करेंगे amitopedia upsc यूट्यूब चैनल का, जो कि अभी आप देख रहे हो। ये बेसिकली इसमें हम लोग फिलहाल दो चीज पर काम कर रहे हैं। एक तो एनिमेटेड video आपको मिल रहा है। इस एनिमेटेड video में आपको क्या मिलता है, तो इसमें आपको मिल जाता है फिलहाल art and culture के क्लासेस टॉपिक वाइज। और अपना टारगेट है कि इस amitopedia upsc यूट्यूब चैनल पर जीएस पेपर जो है Mains का, उसके सारे सब्जेक्ट को एनिमेशन के माध्यम से समझा देना। वहीं amitopedia upsc यूट्यूब चैनल पर एक और चीज चल रहा है क्या, जो अभी आप देख रहे हो, syllabus एनालिसिस, ठीक है। और लास्टली है वॉरियर, वॉरियर में चलता है अपना लाइव क्लासेस। तो ये जो वॉरियर है ये सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हैं लाइव क्लासेस। UPSC जो है ये एनिमेटेड क्लास है, लेकिन इसका बेसिक टारगेट है UPSC का Mains. बाकी एग्जाम्स के लिए भी बेनिफिशियल है, नो डाउट। आप पढ़ोगे, आप देखोगे video, आपको खुद आइडिया लग जाएगा। लेकिन इसमें Mains को टारगेट किया गया है, वो इसलिए भी क्योंकि उसी को टारगेट करके डिटेल में video बनाया जा रहा है, पहली बात। दूसरी बात, Mains रिलेटेड सवाल भी दिए जा रहे हैं, इसलिए भी।
Most welcome Aastha Pooja, most welcome. Aniket, आपने लिखा पॉलिटिकल साइंस आपका ऑप्शनल पेपर है। बाबू पहले क्वेश्चन पेपर देख लेना लास्ट फाइव ईयर का, उसके बाद तय करना। पॉलिटिकल साइंस जो आप बोल रहे हो ना, बैंड बजा देगा दिमाग का, क्योंकि सिर्फ पॉलिटिकल साइंस आपको नहीं पढ़ना है इसमें। आपको इसमें ऐसा नहीं कि केवल कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना है, आपको इंटरनेशनल रिलेशनशिप भी इसमें पढ़ना होगा, आपको इसमें पॉलिटिकल थॉट भी पढ़ना होगा, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी भी पढ़ना होगा। बहुत लेंदी syllabus है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। मैं डर, डरा नहीं रहा हूँ, बस वास्तविकता से रूबरू करा रहा हूँ। पहले आप लास्ट फाइव ईयर का उसका क्वेश्चन देख लो, किस तरह का सवाल आए हैं, उसके बाद तय करो। ऐसे आप तय कर लोगे, पता चलेगा कि ना हो नहीं पा रहा है, छह महीने के बाद आपको स्विच करना पड़ा किसी और सब्जेक्ट में, अब वो वेस्टेज ऑफ टाइम हो जाएगा आपका। चलिए, बाकी अपने बाकी सोशल मीडिया का हैंडल का डिटेल्स है और ये अपना कॉन्टैक्ट नंबर है। कुछ भी इशू हो तो आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हो, जिस पर मैं आपसे डायरेक्ट डिस्कस कर लूँगा जो भी आपका इशू है। बाकी कमेंट में भी आप अपना समस्या मेरे को बता सकते हो। और वीडियो के लिए धन्यवाद, और इसी के साथ मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। जय हिंद गाइस। जी।